पुलिस विधेक के बारे में कुछ चीजों को संशेप में कह दिया गया लेकिन ये बहुत ही आश्चरिका विश्य है किसके बारे में क्या गलत फ़हमी पैदा की गई और ये बात समझ में नहीं आया कि कोई अपनी बात कह नहीं रहें सदन की कारजवाही को बाधित करने की कोशिस करने किसने समझाया किसने ये चीजों को बताया ये पूरा का पूरा किया जा रहा है ये बीएमपी बिहार मिलिटरी पुलिस ये उपयोगी नहीं है इसका नाम करन इसलिए उसका नाम और दूसरे सभी जगों पर इस तरह का नाम नहीं राजी के अंदर और बिहार में अभी तक बिहार मिलिटरी पुलिस नामकरन था इसको बदल करके जो बताया गया बिहार ससस्त्र पुलिस बल अब इसका नामकरन किया गया और इसके अलावे कई जगों पर जो इन्हें काम सौपा जाता है अभी इन लोगों ने बताया लोग तो तुरत सुबह जाकर के वहाँ पर एक एक चीज को देख रहे थो और सारा काम किया उसका पूरा का पूरा बाउंडरी और एक एक चीज बनाया कितना बार हम कितने साल जा जाकर के एक एक चीज को हम देखे हैं और कैसे किया जाए और उसके बाद वहाँ की सुरक्षा के लिए बीएमपी को ही डेप्यूट किया गया अब आप देख रहें जो और इसके बारे में जो इन्होंने बता दिया दर्भंगा में ये काम को जो सौपा गया है एरपोर्ट जो वहां पर बना है तो ये सब काम और अन्य प्रकार के जिन बातों की चर्चा की गई कि कई प्र प्रकार के बल को आप कहीं कोई सुरक्षा में आदेख भाल के लिए लगाएंगे और वहां कोई क्राइम करेगा तो क्या करेगे क्राइम करेगा तो उसको पकड़ करके नहीं आप उसको गिरफतार करके और उसके उपर कारवाई करने के लिए जो प्रोसीजिवर है उसके रहे हैं, चर्ज होता है, हमने कहा है, अपने विभाग को भी, और एक बात जब इसके बारे में, जब सुने कि इसके बारे में पूरी चल्चा, पहले कभी डिसकसन हुआ था एक एक बात हमने तीन घंटा बैट करके एक एक चीज को देखा है कि कहीं कोई कमी और कोई दिक्कत तो नहीं है और जब इस बात को कहा तो हमने तो बना दिया था उसमें धीजीपी को और जो हमारे अपर मुख्य सचीब है होम डिपार्टमेंट के इस सब लोगों को हमने कहा कि इस प्रकार का दुस प्रचार कौन कर रहा है कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप लोग जिस काम के लिए कर रहे हैं और उसी में से किसी को कुछ अच्छा नहीं लग रहा है आप ही के बीच में रहने वाला आदमी और कहीं वो तो नहीं प्रचारिद करवा रहा है कहीं लोगों को गुमराह वो तो नहीं कर रहा है और हमने जो देखा कि कई लोग हम तो चाहते थे लोग डीबैट करते और उसमें हम भाग लेते और एक एक बात हम पूछते कि आप कब पढ़े हैं और क्या देखा है इसका अर्थ क्या है और आज भी जब आपने मीटिंग बुलाई और उस मीटिंग में पढ़ पढ़ करके जो एक एक चीज को सुनाया गिया तो किसी ने देखा है ठीक से इससे बढ़ करके कोई गलत बात ह कोई नहीं सकती है अगर किसी को किसी के संड़क्षन की भूमिका आप देंगे और सिर्फ संड़क्षन की भूमिका में वहाँ पर खड़ा रहेगा और कोई आ करके अपरात करेगा तो उसको ग्रिफतार नहीं किया जाएगा और आप जानते हैं कि सारा का सारा ये लोग करने पर नहीं उससे ज़्यादा कारवाई इन लोग ने की है इस मामले में कि अगर कोई अपने अधिकार को ठिट्टंग से नहीं निवाता है तो इस पर हम क्या क्या कारवाई करेंगे और बोलते तो जब आप भी दिया जाता हूँ अपचारिक रूप से और हम तो बीच बीच में अधिकारियों को कानून जब इसका रूप हो रहा था तो इसके बारे में डीटेल प्रेस के सामने पूरी चर्चा कर देनी चाहिए थी कि आखिर क्या काम किया जा रहा है अगर ये चर्चा कर दी जाती तब कोई इसको लेकर के गुमराह नहीं किया जा तो जब ये पेस हो ग पूरी बात बताया था और हमने कहा था कि एक एक बात सबनों को बताईए तो एक एक चीज को बताया कि आ गया कानून आकर के यहां पर हुआ और जैसे ही पेस हुआ उस दिन से क्या हो रहा है और शामानिता चर्चा में भाग लेना चाहिए यह कोई तरीका नहीं है और किस तरह से यहां पर खड़ा हो करके जो करवाया गया है क्या तरीका है यह आज तक इतने दिनों से मैं भी विधाया करत हूँ 85, 84 टर्म में हम यहां काम देख रहे हैं और इस प्रकार का द्रिश्य हमने नहीं देखा आज तक विधान सभावे कि ऐसा कोई द्रिश्य होता है और इस प्रकार से काम करने कोशिश होती है और मुझे बड़ा अपसोस हुआ है कि जो फोटो देख रहे थे बाहर कौन-कौन लोग नए लोग जो चुना होकर के आए है मैं तो आपसे आग्रह करूंगा कि एक बार कम से कम जितने नव निर्वाचित विधायक हैं उन सबों के बीच में नियम चाहिए इन सब चीजों के बारे में भी एक जरूर ट्रेनिंग का काम करवा देना चाहिए ताकि लोगों को काम हो अब वैसे तो हमनों का फर्ज है करतब है कि एक एक चीज को बता दे और अगर किसी को लगता है कि यह ठीक नहीं है जैसा करे वो ऐसा करे आदमी का तो अपना-पना सुभाव है और रा परकार का काम नहीं करना चाहिए दीवेट में भाग लेना चाहिए था अपनी बात कहनी चाहिए थी और हम लोग तो पूरी बात पहले सुन लेते और एक एक बात को लेकर के इस पस्ता के साथ बताते कि यह बात उचित नहीं है इसलिए जब किसी को काम दिया जाएगा तो अधिकार नहीं दिया जाएगे और जब अधिकार दिया जा रहा है और अनिश्चित लेकिन संडरक्षन के काम में जब लगया जाता है तो उनको जो प्रारंभिक जिम्मेवारी है और उनको जो दाइत दिया जाता है उसका वो ठीक धंग से उसका निर्धारन नहीं करेंगे तो उनके खिलाब क्या कारवाई हो सकती है ये सब प्रावधान है एक्ट में तो एक एक चीज को जानना चाहिए इस पर ठीक से डिबेट करना चाहिए मैं समझ नहीं पाया हूँ मैं सचमुच आश्चर चकीत हूँ कि इन सब चीजों की चर्चा करना अब कोई भी काम कोशिस में होंगे कि नहीं हो बहुत अच्छा मैं तो आपको धन्यवाद देता हूँ इस बात के लिए और आपका भी नदन करता हूँ कि नहीं चाहिए जितना देर भी जो भी बी बात करना हो करते रहिए लेकिन आज का जो कारिक्रम है आपको आपने धरित किया था उस चीज को भी नदन करेंगे जाए इसके फिंच में जितनी बाता है तो इसलिए हम कहेंगे कि इसके बारे में गलत फाहमी है यह बहुत है कि जो कानून है उससे अलग किसम का नहीं है वही सब चीज है यह कोई नहीं है कि बिहार में इस तरह का कोई चीज किया गया इसलिए इन चीजों को जानना चाहिए और अन्य राज्यों में कुछ है तो आप उसको पढ़ लीजिए और तब जानिये कि अन्य राज्यों में है इस तरह से जब कराया गया है आपको यह सब कुछ जो इनको इन विसेस वेपर देश और दुनिया की ऐसी ही खबरों को पाने के लिए जुड़े रही हमारे साथ और हाँ अगर आप वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करना मत भुलिए वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और अपने कमेंट सरूरे